So welcome back to the channel guys. तो आज के वीडियो में हम देखने जा रहे हैं Spider Man No Way Home के बारे में। इसी के बारे में हम पूरी डिटेल में यहाँ पे जानकारी लेने वाले हैं और इसी ट्रेलर का हम पूरे डिटेल में ब्रेकडाउन भी करने वाले हैं और यहाँ के मैक्सिमम हिडन डिटेल्स को यहाँ पे मैं कवर करने जा रहा हूँ। हो सकता है कुछ डिटेल मेरे से मिस हो जाए तो वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना। इस मूवी में हमें बहुत सारे विलन्स यहाँ पे एक साथ आते हुए देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि Green Goblin, Doctor Octopus, Lizard, Sand और इलेक्ट्रो, यानी पूरे विलन्स हमें यहाँ पे एक साथ ही देखने को मिल जाने वाले हैं। और यहाँ पे हमें कुछ मल्टी यूनिवर्स का ही कंसेप्ट यहाँ पे देखने को मिल जाने वाला है, जो कि हमें लोकी सीरीज में देखने को मिला था। तो ऐसे ही एक्साइटमेंट से भरा हुआ ट्रेलर फाइनली रिलीज हो गया है, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। हालांकि ये ट्रेलर आपने तो अब तक देख ही लिया होगा, तभी भी अगर आपने इसका ट्रेलर नहीं देखा है तो यार जरूर देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए ब्रेकडाउन की स्टार्टिंग कर देते हैं। तो हमें सबसे पहले ये देखने को मिल जाता है कि पीटर पार्कर की जो आइडेंटिटी है वो रिवील हो चुकी है, जो कि की है मिस्टीरियो ने। जैसा कि हमें फार फ्रॉम होम की एंडिंग में यहाँ पे देखने को मिल गया था कि मिस्टीरियो स्पाइडरमैन की आइडेंटिटी को रिवील कर देता है। इसी कारण से हमें हो सकता है कि देखने को मिल जाए कि हमें दो तरह की पब्लिक यहाँ पे देखने को मिल जाए और कुछ ऐसी भी पब्लिक होगी जो कि स्पाइडरमैन को हेट करेगी और जो स्पाइडरमैन के साथ जो है पब्लिक उनको ही एक टर्म दी गई है जिसका नाम है स्पाइडर मिनियंस। इसी का जिक्र हमें ट्रेलर में भी देखने को मिल जाता है जब एमजे और पीटर एक छत पर चिल कर रहे होते हैं, वही के एक न्यूज़पेपर कर ये टर्म हमें देखने को मिल जाती है। ऐसा ही सिमिलर सीन हमें ट्रेलर में देखने को मिल जाता है जहाँ पे पीटर पार्कर के जो दोस्त है वो उसे बहुत ही अच्छी तरीके से सपोर्ट करते हुए जा रहे हैं और बाकी की पब्लिक उसके खिलाफ हो चुकी है। यहाँ पर ही फ्लैश थॉम्पसन भी हमें पीटर पार्कर के साथ ही देखने को मिल जाता है। वैसे तो हमें सभी के सभी पार्ट्स में अब तक फ्लैश थॉम्पसन तो उसको बुले ही करता हुआ यहाँ पे देखने को मिल जाता है, लेकिन फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि वो पीटर के साथ है, क्योंकि फ्लैश थॉम्पसन भी स्पाइडरमैन का एक फैन ही था। ओवरऑल देखा जाए तो हमें यही यहाँ पे देखने को मिल जाता है कि पीटर पार्कर की आइडेंटिटी रिवील होने के कारण से उसके फ्रेंड्स और उसके फैमिलीज को बहुत ही ज्यादा यहाँ पे स्ट्रगल करना पड़ रहा है और बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी उनको फेस करने पड़ रहे हैं। तो वहीं पे एक सीन में हमें यहाँ पे डेट्रो यहाँ पे लिखा हुआ देखने को मिल जाता है, जो कि ट्रिब्यूट है स्टीवन डेट्रो को। उन्होंने स्पाइडरमैन और डॉक्टर स्ट्रेंज का कैरेक्टर को लिखा था। इसके बाद इस सीन में हमें पीटर का एक ये वाला फोटो देखने को मिल जाता है, जो कि स्पाइडरमैन की डुअल आइडेंटिटी को यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है। इसी के बारे में स्पाइडरमैन और डॉक्टर स्ट्रेंज यहाँ पे बात करते हुए हमें देखने को मिल जाते हैं और यही सेम फोटो हमें कॉमिक्स में भी देखने को मिल जाता है। उसके बाद हमें एक पुलिस स्टेशन का सीन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जहाँ पे पीटर पार्कर का इंटरोगेशन कुछ ऑफिसर्स यहाँ पे करते हुए हमें देखने को मिल जाता है। उसी समय हमें पीटर पार्कर एक टी शर्ट पहने हुए देखने को मिल जाता है, जो कि एक साइंस कोड के साथ हमें देखने को मिल जाती है। वही सेम टी शर्ट हमारे इंडिया में भी देखने को मिल जाती है, जो कि आप अमेज़न से इजीली बाय कर सकते हो, जिसकी लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। हो सकता है कि ट्रेलर के बाद ये टी शर्ट जल्दी से सेल हो जाए, इसलिए आप जल्दी से इसे बाय कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो इसी के बाद हमें यहाँ पे डेयर डेविल भी देखने को मिल जाता है, हालांकि ये डेयर डेविल है या नहीं इसका चेहरा तो हमें नहीं देखने को मिला है, लेकिन जो आउटफिट है उसी के गेसिंग से हम इसके बारे में बात कर सकते हैं। और इसी के बारे में मुझे रेडिट पर भी बहुत सारा कंटेंट देखने को मिल गया है। तो हमें इसके बाद एमजे और पीटर वीडियो कॉल पर बात करते हुए यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जिसमें पीटर एमजे को कहता है इस सब को जल्दी से ही ठीक कर दूंगा। और इसी के बाद पीटर को डॉक्टर स्ट्रेंज की यहाँ पे याद आते हुए हमें देखने को मिल जाती है। लेकिन इससे पहले हमें कुछ सीन्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं जहाँ पे पीटर स्कूल में जाता है, बट वो क्यों स्कूल में जाता है इसके बारे में अभी तक हमें कुछ भी पता नहीं चला है। इतना सब गड़बड़ होने के बाद भी कोई स्कूल क्यों जाएगा, क्योंकि इसके पीछे भी कुछ ना कुछ रीजन होगा जो कि हमें मूवी में ही देखने को मिल जाए। बट हाँ, इसी सीन के कारण से हमें यहाँ पे पीटर की स्कूल की एक लड़की देखने को मिल जाती है जो कि न्यूज रिपोर्टिंग करती हुई देखने को मिलती है। इसी तरीके से जो छोटी छोटी डिटेल्स होती है एमसीयू बहुत ही अच्छी तरीके से पकड़ कर रखता है, इसीलिए ये मूवीज देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। बाद में नेक्स्ट सीन में उसी सेम लड़की को हम इस टीवी पर देख रहे होते हैं। इसका मतलब यही है कि वो लाइव कर रही है जो भी कर रही है। तो ओवरऑल ट्रेलर के इस पॉइंट तक हमें यही देखने को मिल जाता है कि पीटर के जो फ्रेंड्स और फैमिली है वो बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम में फंस चुकी है पीटर की आइडेंटिटी रिवील होने के कारण से। तो इसी के बाद पीटर डॉक्टर स्ट्रेंज के साथ मिलने के लिए सैंटम पहुंच जाता है और वहीं पे सैंटम पूरा हमें अंदर से स्नो से ढका हुआ यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज एक बहुत ही शानदार हुडी के साथ हमें देखने को मिल जाते हैं। और पीटर आते ही वो वहाँ पे आग जला देते हैं क्योंकि उसे थोड़ा बहुत अच्छा फील हो। वहीं पे डॉक्टर स्ट्रेंज और पीटर के बीच में कुछ ऐसा फनी कॉन्वर्सेशन भी यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। उसी के बाद पीटर उनको अपनी समस्या बताता है और ऐसा कुछ करने को बोलता है कि सभी लोग ये भूल जाए कि वो स्पाइडरमैन है। यहीं पे ऐसा ना करने को वंस उनको एक सलाह देता है और उनको हाँ करने के बाद डॉक्टर स्ट्रेंज उसी स्पेल का यूज कर देते हैं। और इसी स्पेल को यूज करते वक्त पीटर के हाथ से कुछ ऐसी गलतियां हो जाती है जिसके वजह से वहाँ पे बहुत बड़ी गड़बड़ी हो जाती है और यही से मल्टीवर्स का कंसेप्ट आता हुआ हमें देखने को मिल जाता है। और इसी के बाद डॉक्टर स्ट्रेंज और स्पाइडरमैन के बीच में हमें एक चेज सीन देखने को मिल जाता है, बट वो स्पाइडरमैन पीटर पार्कर ही है या नहीं अब तक हमें पता नहीं। हो सकता है कि वो कुछ दूसरे यूनिवर्स का भी हमें स्पाइडरमैन देखता हुआ देखने को मिल जाए। यहाँ पे भी हमें मिरर चेज ही देखने को मिल जाता है, जैसा कि हमें डॉक्टर स्ट्रेंज के मूवी में भी प्रीवियसली देखने को मिल गया है। और इसी गड़बड़ी में हमें इस मूवीज के विलन्स को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करते हुए देखने को मिल जाता है, जिसमें हमें ग्रीन गॉब्लिन एक हंसी के साथ हमें देखने को मिल जाता है। उसी के बाद डॉक्टर ऑक्टोपस भी देखने को मिल जाते हैं, लिजर्ड, सैंड भी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, लेकिन सैंड है या नहीं इतना ज्यादा मुझे तो कंफर्म नहीं है। हाँ, लेकिन इस सीन में हमें यहाँ पे सैंड होने का एक ईस्टर एग यहाँ पे जरूरी देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ हमें इलेक्ट्रो देखने को मिल जाता है जो कि ऑफिशियली कंफर्म भी हो चुका है। तो यही थे कुछ हिडन डिटेल्स इस ट्रेलर के बारे में। हो सकता है कि मेरे से बहुत सारे हिडन डिटेल्स छूट गए हो, वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना, मैं कमेंट में उनको सभी को पिन कर दूंगा। और वीडियो पसंद आ गया तो जरूर इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए मिल जाते हैं और एक नई वीडियो में।